लोगडाउन के बीच यूपी के जो चात्र शिक्षानगरी कोटा में फंस गए थे उन्हें घर ले जाने के लिए यूपी से 200 बस कोटा पहुँची ऐसे में जिला प्रशासन की ओर से यूपी के सभी चात्रों की स्क्रिनिंग की गई जिसके बाद चात्रों को बसों के माध्यम से घर पहुचाय जा रहा है बताय जा रहा है कि कोटा में यूपी के साथ हजार से अधिक कोचिंग स्टुडेंट्स मौजूद थे ऐसे में इन छात्रों की पीडा को समझते हुए यूपी सरकार ने ये कदम उठाया है इन परशासन दॉरा नहाँ पर उत्तर प्रदेश की जो परिवन बसे हैं उनको भेजा गया है पहले नहाँ परशासन उनको समयर करने का में सब भी बशों को नहाँ पर समयर करने के लिए उन चात्रों को बिठाया जाएगा जो काफी समय से लोकडाउन की समस्या के चलते कोटा में ही पस गए थे जब इन चात्रों को जहां से सबी को बारी बारी जहां पर इन बसों में बिठाया जाएगा प्रदेश परिवहन की बसे नहां पर जासी से आई गई है नहां पर उत्र प्रदेश के अगर रिचातरों की बात की जाना है राजस्तान में यहां पर कापी बच्चे पढ़ते हैं और भी कई इंशिटूट है जिनके बच्चे यहां पर पढ़ रहे थे और लोगडाउन की स्तिती के बाद में वो यहां पर अटक चुके थे किसी तरह से युतरप्रदेश सरकार और राजस्तान गोवर्मेंट के साजा प्रियास के बाद में इन बच्चों को अपने घरों पर पोचाने का कारिक किया जा रहा है केमरामेन दीपक के साथ राजिंदर भार्दुआज एवन के लिए कोटा से